हरे कृष्णा। तो आज हम पढ़ेंगे Balkanda, तुलसीदास जी द्वारा रचित रामचरितमानस, दोहा नंबर 43 का। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम पहले प्रेयर करते हैं। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। तस्मै श्री गुरुवे नमः। सियावर रामचंद्र की जय, सीताराम लक्ष्मण भक्त हनुमान जी की जय। तो मत अनुहार सुबार गुण गण गन गानी गनि मन अनवाई, सुमरि भवानी शंकर ही, कहा कवि कथा सुहाई। अपनी बुद्धि के अनुसार इस सुंदर जल के गुणों को विचार कर उसमें अपने मन को स्नान कराकर और श्री भवानी शंकर को स्मरण करके कवि तुलसीदास सुंदर कथा कहता है। अब रघुपति पद पंकरहु हिय धरि पाई परसाद, कहो जुगल मुनि वर कर मिलन सुभग संवाद। मैं अब श्री रघुनाथ जी के चरण कमलों को हृदय में धारण कर और उनका प्रसाद पाकर दोनों श्रेष्ठ मुनियों के मिलन का सुंदर संवाद वर्णन करता हूँ। भरद्वाज मुनि बसहिं प्रयागा, तिनहि राम पद अति अनुरागा। तापस समदम दया निधाना, परमारथ पथ परम सुजाना। भरद्वाज मुनि प्रयाग में बसते हैं। उनका श्री राम जी के चरणों में अत्यंत प्रेम है। वह तपस्वी, निगृहीत चित्त, जितेंद्रिय, दया के निधान और परमार्थ के मार्ग में बड़े ही चतुर हैं। माघ मकर गति रवि जब होई, तीरथ पथ हिम आव सब कोई। देव दनुज किन्नर नर श्रेणीं, सादर मजहिम सकल त्रिवेणीं। माघ में जब सूर्य मग-, मकर राशि पर जाते हैं तब सब लोग तीर्थराज प्रयाग को आते हैं। देवता, दैत्य, किन्नर और मनुष्यों के समूह सब आदरपूर्वक त्रिवेणी में स्नान करते हैं।
पूजहि माधव पद जल जाता, परसि अखय बटु हरसहिं गाता। भरद्वाज आश्रम अति पावन, परम राम मुनिवर मन भावन। श्री वे श्री वेणी माधव जी के चरण कमलों को पूजा कर पूछते हैं और अच्छे वटा का स्पर्श कर उनके शरीर पुलकित होते हैं। भरद्वाज जी का आश्रम बहुत ही पवित्र, परम रमणीय और श्रेष्ठ मुनियों के मन को भाने वाला है। तहाँ होई मुनि ऋषय समाजा, जाहि जे मंजन तीर्थ राजा। मज्जहिम प्रात समेत उछाहा, करई कहिम प्रस परिहरि गुण गाहा। तीर्थराज प्रयाग में जो स्नान करने जाते हैं, उन ऋषि मुनियों का समाज वहाँ जुटता है भरद्वाज जी के आश्रम में। प्रातः काल सब उत्साहपूर्वक स्नान करते हैं और फिर परस्पर भगवान के गुणों की कथाएँ कहते हैं। ब्रह्म निरूपण धर्म विधि बरनहि तत्व विभाग, काहिम भगति भगवंत कै संजुत ज्ञान विराग। ब्रह्मा का निरूपण, धर्म का विधान और तत्वों के विभाग का वर्णन करते हैं तथा ज्ञान वैराग से युक्त भगवान की भक्ति का प्रार्थना करते हैं। यही प्रकार भरि माघ नहाहिम, पुनि सब निज निज आश्रम जाहिम। प्रति संबत अति होई आनंदा, मकर मज गावन हिम मुनि वृंदा। इस प्रकार माघ के महीने भर स्नान करते हैं और फिर सब अपने अपने आश्रम को चले जाते हैं। हर साल वहाँ इसी बड़ा आनंद, इस, इसी तरह बड़ा आनंद होता है। मकर में स्नान करके मुनिगण चले जाते हैं। एक बार भरि मकर नहाए, सब मुनि से आश्रम सिधाए। जाग बालिक मुनि परम विवेकी, भरद्वाज राखे पद टेकी। एक बार पूरे मकर भर स्नान करके सब मुनीश्वर अपने अपने आश्रम को लौट गए, मगर ज्ञानी याज्ञवल्क्य मुनि को चरण पकड़कर भरद्वाज ने रख लिया। अब एक बार की बात है कि सब लोग तो चले गए, लेकिन परम ज्ञानी अज्ञान याज्ञवल्क्य याज्ञवल्क्य को मुनि को मुनि को चरण पकड़कर भरद्वाज जी ने रख लिया। सादर चरण सरोज पखारे, अति पुनीत आसन बैठारे। करि पूजा मुनि सुजस बखानी, बोले अति पुनीत मृदु बानी। आदर पूर्वक उनके चरण कमल धोए और बड़े ही पवित्र आसन पर उन्हें बैठाया। पूजा करके मुनि याज्ञवल्क्य जी के सुयस का वर्णन किया और फिर अत्यंत पवित्र और कोमल वाणी से बोले, वाह। नाथ एक संसहु बड़े मोरिम, करगत वेद तत्व सब तोरिम। कहत सो मोहित लागत भय लाजा, जौ न कहूँ बड़ हो अकाजा। हे नाथ, मेरे मन में एक बड़ा संदेह है। वेदों का तत्व सब आपकी मुट्ठी में है, अर्थात आप ही वेद का तत्व जानने वाले होने के कारण मेरा संदेह निवारण कर सकते हैं। पर उस संदेह को कहते हुए मुझे भय और लाज आती है। भय इसलिए है कि कहीं आप यह न समझे कि मैं मेरी परीक्षा ले रहा है। लाज इसलिए है कि इतनी आयु बीत गई, अब तक ज्ञान ना हुआ, और यदि और यदि नहीं कहता तो बड़ी हानि होती है, क्योंकि अज्ञानी बना रहता हूँ। संत कहिम असिनीत प्रभु, श्रुति पुराण मुनि गाव। होई न विमल विवेक उर, गुरु सन किए दुराव। हे प्रभु, संत लोग ऐसी नीति कहते हैं और वेद और पुराण तथा मुनिजन भी यही बतलाते हैं कि गुरु के साथ छिपाव करने से हृदय में निर्मल ज्ञान नहीं होता है। तो गुरु से हमें कभी छिपाव नहीं करना चाहिए। अस्य विचार प्रकट हूँ निज मोहु, हरहु नाथ कर जन पर छोहु। राम नाम कर अमित प्रभावा, संत पुराण उपनिषद गावा। यही सोचकर मैं अपना अज्ञान प्रकट करता हूँ। हे नाथ, सेवक पर कृपा करके इस अज्ञान का नाश कीजिए। संतों, पुराणों और उपनिषदों ने राम नाम के असीम प्रभाव का गान किया है। संतत जपत शंभु अविनाशी, शिव भगवान ज्ञान गुण राशि। आकर चार जीव जग हाहिम, काशी मरत परम पद लाहिम।
कल्याण स्वरूप ज्ञान और गुणों की राशि अविनाशी भगवान शंभु निरंतर राम नाम का जप करते रहते हैं। संसार में चार जात के जीव हैं। काशी में मरने से सभी परम पद को प्राप्त करते हैं। सोपि राम महिमा मुनिराया, शिव उपदेश कहत करत कर दाया। राम कवन प्रभु पूछव तोही, काहिव बुझाय कृपा निधि मोही। हे मुनिराज, वह भी राम नाम की ही महिमा है, क्योंकि शिव जी महाराज दया करके काशी में मरने वाले जीव को राम नाम का ही उपदेश करते हैं। इसी से उनको परम पद मिलता है। हे प्रभु, मैं आपसे पूछता हूँ कि वह राम कौन है? हे कृपा निधान, मुझे समझा कर कहिए। राय कर राम अवधेश कुमारा, तिन कर चरित विदित संसारा। नारी विरह दुख लहव अपारा, भयव रोष रन रावण मारा। एक राम तो अवधेश नरेश दशरथ जी के कुमार हैं। उनका चरित्र सारा संसार जानता है। उन्होंने स्त्री के विरह में अपार दुख उठाया और क्रोध आने पर युद्ध में रावण को मार डाला। प्रभु सोई राम की पर को जाहि जपत त्रिपुरारी। सत्यधाम सर्वज्ञ तुम कहूँ विवेक विचारी। तुलसीदास जी कहते हैं, हे प्रभु, वही राम हैं या कोई दूसरे हैं जिनको शिव जी जपते हैं? आप सत्य के धाम हैं और सब कुछ जानते हैं, ज्ञान विचार कर कहिए। ये कन्वर्सेशन हो रहा है याज्ञवल्क्य मुनि और उनके बीच में। आ, जैसे मिटय मोर भ्रम भारी, कहु सो कथा नाथ विस्तारी। जाग बलिक बोले मुस्काई, तुम ही विदित रघुपति प्रभुताई। हे नाथ, जिस प्रकार से मेरा यह भ्रम मिट जाए, आप वही कथा विस्तार पूर्वक कहिए। इस पर याग याज्ञवल्क्य जी मुस्कुरा कर बोले, श्री रघुनाथ जी की प्रभुता को तुम जानते हो। राम भगत तुम मन क्रम बानी, चतुराय तुम्हारी मैं जानी। चाहूँ सुनय राम गुण गूढ़ा, कि नहीं प्रसन्न मनहु अति मूढ़ा। तुम मन प्रसन्न और कर्म से श्री राम जी के भक्त हो, तुम्हारी चतुराई मैं जान गया।
याज्ञवल्क्य जी कह रहे हैं, तुम राम जी के रहस्यमय गुणों को सुनना चाहते हो, इसी से तुमने ऐसा प्रश्न किया है, मानो बड़े ही मूढ़ हो। तात सुनहु सादर मनुलाई, कहु राम कय कथा सुहाई। महामोह महिषेश विशाला, राम कथा कालिक कराला। हे तात, तुम आदर पूर्वक मन लगाकर सुनो, मैं श्री राम जी की सुंदर कथा कहता हूँ। बड़ा भारी अज्ञान विशाल महिषासुर है और श्री राम जी की कथा उसे नष्ट करने, नष्ट कर देने वाले भयंकर काली जी हैं। राम कथा शशि किरण समाना, चंत चक संसर राम कथा शशि किरण समाना, संत चकोर करहि में जही पाना। ऐसे ही संशय कीन्ही भवानी, महादेव तब कहाँ बखानी। श्री राम जी की कथा चंद्रमा की किरणों के समान है, जिसे संत रूपी चकोर सदा पान करते हैं। ऐसे ही संदेह पार्वती जी ने किया था, तब महादेव जी ने विस्तार से उसका उत्तर दिया था। कहाँ सोमति अनुहारी, अब उमा शंभु संवाद। भयहु समय जही होत जही, सुनु मुनि मिटहि विषाद। अब मैं अपनी बुद्धि के अनुसार वही उमा और शिव जी का संवाद कहता हूँ। वह जिस समय और वह जिस समय और जिस हेतु से हुआ उसे हे मुनि तुम सुनो, तुम्हारा विषाद मिट जाएगा। एक बार त्रेता जुग माहिम, शंभु गए कुंभज ऋषि पाहिम। संग सती जग जननी भवानी, पूजे ऋषि अखिलेश्वर जानी। अब शंकर जी बताते हैं कि एक बार त्रेता युग में शिव जी अगस्त ऋषि के पास गए। उनके साथ जग जननी भवानी सती जी भी थीं। ऋषि ने संपूर्ण जगत के ईश्वर जानकर उनका पूजन किया। राम कथा मुनि बरज बखानी, सुनि महेश परम सुख मानी। ऋषि पूछी हरि भगति सुहाई, कहीं शंभु अधिकारी पाई। मुनिवर अगस्त जी ने राम कथा विस्तार से कही, जिसको महेश्वर ने परम सुख मानकर सुना। फिर ऋषि ने शिव जी से सुंदर हर भक्ति पूछी और शिव जी ने उनको अधिकारी पाकर रहस्य सहित भक्ति का निरूपण किया।
कहत सुनत रघुपत गुण गाथा, कछ दिन तहाँ रहे गिर तहाँ रहे गिरिनाथा। मुनि सन विदा माग त्रिपुरारी, चले भवन संग दक्ष कुमारी। श्री रघुनाथ जी के गुणों की कथाएँ कहते सुनते कुछ दिनों तक शिव जी वहाँ रहे अगस्त मुनि के साथ। फिर मुनि से विदा मांग कर शिव जी दक्ष कुमारी सती जी के साथ घर को चले। उनका घर कहाँ है? कैलाश। ते ही अवसर भंज मही मारा, हरि रघुवंश लीन अवतारा। पिता बचन तज राजु उदासी, दंडक बन विचरत अविनाशी। उन्हीं दिनों पृथ्वी का भार उतारने के लिए श्री हरि ने रघुवंश में अवतार लिया था। वह अविनाशी भगवान उस समय पिता के वचन से राज्य का त्याग करके तपस्वी और साधु वेश में दंडक दंडक वन में विचर रहे थे। हृदय विचारत जात हरे, कहीं विधि दर्शन को होई। गुप्त रूप अवतरव प्रभु, गए जान सब कोई। शिव जी हृदय में विचारते जा रहे थे कि भगवान के दर्शन मुझे किस प्रकार हो। प्रभु ने गुप्त रूप से अवतार लिया है, मेरे जाने से सब लोग जान जाएँगे। शिव जी सोच रहे थे। शंकर उरयति क्षोभु सती, ना जनहिम मरमु सोय। तुलसी दर्शन लोभ मनु डर लोचन लालची। श्री शंकर जी के हृदय में इस बात को लेकर बड़ी खलबली उत्पन्न हो गई, परंतु सती जी इस भेद को नहीं जानती थी। तुलसीदास जी कहते हैं कि शिव जी के मन में भेद खुलने का डर था, परंतु दर्शन के लोभ से उनके नेत्र ललचा रहे थे। रावण मरन मनुज कर जाचा, प्रभु विधि बचनु कीन चह साचा। जौ मैं नहीं मैं जाऊ रहई पछतावा, करत विचारु न बनत बनावा। रावण ने ब्रह्मा जी से अपनी मृत्यु मनुष्य के हाथों से मांगी थी। ब्रह्मा जी के वचनों को प्रभु सत्य करना चाहते थे। मैं जो पास नहीं जाता हूँ तो बड़ा पछतावा रह जाएगा। इस प्रकार शिव जी विचार करते थे, परंतु कोई भी युक्ति ठीक से नहीं बैठती थी। यही विधि भय सोच बस ईसा, तेहि समय जाय दस सीसा।
ली यही विधि भय सोच बस ईसा, तेहि समय जाय दस सीसा। लीन नीच मारीचहि संगा, भयव तुरत सोई कपट कुरंगा। इस प्रकार महादेव जी चिंता के बस हो गए। उसी समय नीच रावण ने जाकर मारीच को साथ लिया और वह मारीच तुरंत कपट मृग बन गया। करि छल मूढ़ हरि वय देही, प्रभु प्रभाव तस विदित न तेहि। मृग बधि बंधु सहित हरि आए, आश्रम देख नयन छ जल छाए। मूर्ख रावण ने छल करके सीता जी को हर लिया। उसे श्री रामचंद्र जी के वास्तविक प्रभाव का कुछ भी पता ना था। मृग को मारकर भाई लक्ष्मण सहित श्री हरि आश्रम में आए और उसे खाली देखकर अर्थात वहाँ सीता जी को ना पाकर उनके नेत्रों में आँसू भर आए। बिरह बिकल नर इव रघुराई, खोजत विपिन फिरत दो भाई। कबहू जोग वियोग न जाकिम, देखा प्रगट विरह दुख तात किम। श्री रघुनाथ जी मनुष्यों की भांति विरह से व्याकुल हैं और दोनों भाई वन में सीता जी को खोजते हुए फिर रहे हैं, जिनके कभी कोई संयोग वियोग नहीं है, उनके प्रत्यक्ष विरह का दुख देखा गया। अति विचित्र रघुपत चरित्र, जानहिम परम सुजान। जे मति मंद विमोह बस हृदय, धरहिम कुछ आन। श्री रघुनाथ जी का चरित्र बड़ा ही विचित्र है, उसको पहुँचे हुए ज्ञानी जन ही जानते हैं। जो मंद बुद्धि हैं वह तो विशेष रूप से मोह के वश होकर हृदय में कुछ दूसरी ही बात समझ बैठते हैं। शंभु समय ही राम ही देखा, उपजाहि यति हर्ष विशेषा। भरि लोचन छवि सिंधु निहारी, कुसमय जानि न कीन चिन्हारी। श्री जीव ने उसी अवसर पर श्री राम जी को देखा और उनके हृदय में बहुत भारी आनंद उत्पन्न हुआ। उन शोभा के समुद्र श्री राम जी को शिव जी ने नेत्र भरकर देखा, परंतु अवसर ठीक ना जानकर परिचय नहीं दिया। हे भगवान। जय सचिदानंद जग पावन, असि कही चलव मनोज न सावन।
चले जात शिव सती समेता, पुनि पुण्य पुलकत कृपा निकेता। जगत के पवित्र करने वाले सच्चिदानंद की जय हो। इस प्रकार कहकर कामदेव का नाश करने वाले श्री शिव जी चल पड़े। कृपा निधान शिव जी बार बार आनंद से पुलकित होते हुए सती जी के साथ चले जा रहे थे। सतीम सो दशा शंभुम के देखी, उर उपजा संदेहु विशेषी। शंकरु जगत बंध जगदीसा, सुर नर मुनि सब नावत सीसा। सती जी ने शंकर जी की वह दशा देखी तो उनके मन में बड़ा संदेह उत्पन्न हो गया। वह मन ही मन कहने लगी कि शंकर जी की सारी जगत वंदना करती है, वो जगत के ईश्वर हैं, देवता, मनुष्य, मुनि सब उनके प्रति सिर नमाते हैं। तिन्ह तिन्ह नृप सुतहि कीन परनामा, कही सचिदानंद पर धामा। भय मगन छबिता सुविलोकी, आजहु प्रीत उर रहित न रोकी। उन्होंने एक राजपुत्र को सचिदानंद परम धाम कहकर प्रणाम किया और उसकी शोभा देखकर वो इतने प्रेम मग्न हो गए कि अब तक उनके हृदय में प्रीत रोकने से भी नहीं रुकती। ब्रह्मा जो व्यापक बिरज अज सकल अनि अभेद, सो की देह धरि होई नर जाहि न जानत वेद। जो ब्रह्मा सर्वव्यापक, माया रहित, आजन्मा, अगोचर, इच्छा रहित और भेद रहित हैं और जिसे वेद भी नहीं जानते, क्या वह देह धारण करके मनुष्य हो सकता है? विष्णु सो सुरहित नर तनुधारी, सो सर्वज्ञ जथा त्रिपुरारी। खोजई सो की अगैव नारी, ज्ञान धाम श्रीपत असुरारी। देवताओं के हित के लिए मनुष्य शरीर धारण करने वाले जो विष्णु भगवान हैं, वे भी शिव जी की ही भांति सर्वज्ञ हैं। वे ज्ञान के भंडार लक्ष्मीपति और असुरों के शत्रु भगवान विष्णु क्या अज्ञानी की तरह स्त्री को खोजेंगे? शंभु गिरा पुण्य मृषा न होई, शिव सर्वज्ञ जान सब कोई। अस संशय मन भयउ अपारा, होई न हृदय प्रबोध प्रचारा। फिर शिव जी के वचन भी झूठे नहीं हो सकते। सब कोई जानते हैं कि शिव जी सर्वज्ञ हैं। सती के मन में इस प्रकार का अपार संदेह उठा हुआ है कि किस तरह, किसी तरह भी उनके हृदय में ज्ञान का प्रभाव नहीं होता। फिर शिव जी के वचन भी झूठे नहीं हो सकते। सब कोई जानते हैं कि शिव जी सर्वज्ञ हैं। सती के मन में इस प्रकार का अपार संदेह उठ खड़ा हुआ। किस त, किसी तरह भी उनके हृदय में ज्ञान का प्रादुर्भाव नहीं होता था। जदपि प्रकट ना कहव भवानी, हर अंतर जामी सब जानी। सुनहि सती तब नारी सुभाऊ, संशय से ना धरहु उर काऊ। यद्यप भवानी जी ने प्रकट कुछ नहीं कहा, पर अंतर्यामी शिव जी सब जान गए। वे बोले, हे सती सुनो, तुम्हारा स्त्री स्वभाव ऐसा संदेह मन में कभी न रखना चाहिए। जासु कथा कुभंजर सिगाई, भगति जासु मय मुनहि सुनाही। सोई मम इष्ट देव रघुबीरा, सेवत जाहि सदा मुनि धीरा। जिनकी कथा का अगस्त्य ऋषि ने गान किया और जिनकी भक्ति मैंने मुनि को सुनाई, यह वही मेरे इष्ट देव रघुनाथ जी हैं, श्री रघुनाथ जी हैं, रघुवीर जी हैं, जिनकी सेवा ज्ञानी मुनि सदा किया करते हैं। पार्वती सती जी को कह रहे हैं कि आपको संदेह करने की ज़रूरत नहीं है, वही मेरे राम हैं और कोई अंतर नहीं है। मुनि धीर जोगी सिद्ध संतत विमल मन, जहि ध्यावहिं कही नेत निगम पुराण आगम जासु किरीत गावहिं। सोई राम व्यापक ब्रह्मा भुवन निकाय पति माया धनी। अवतर हूँ अपने भगत हित निज तंत्र निद रघुकुल मनी। ज्ञानी मुनि योगी और सिद्ध निरंतर निर्मल चित्त से जिनका ध्यान करते हैं तथा वेद पुराण तथा शास्त्र नेति नेति कहकर जिनकी कीर्ति गाते हैं, उन्हीं सर्वव्यापक समस्त ब्रह्मांडों के स्वामी मायापति नित्य परम स्वतंत्र ब्रह्मारूप भगवान श्री राम जी ने अपने भक्तों के हित के लिए अपनी इच्छा से रघुकुल के मणि रूप में अवतार लिया है। मतलब शिव जी ने समझाया सती जी को। लाग न उर उपदेश जदपि कहव शिव बार बहु, बोले विहस महेशु हरि माया बलु जान जी। मतलब शिव जी ने बहुत बार बार समझाया, फिर भी सती जी के हृदय में उनका उपदेश नहीं बैठा। तब महादेव जी मन में भगवान की माया का बल जानकर मुस्कुराते हुए बोले, जब तुम्हारे में मन अति संदेहु, तब किन जाए परीक्षा लेहूँ। तब लगी बैठ आहा हो बट छाहिम, जब लगे तुम एहु मोहि पाहिम। जो तुम्हारे मन में बहुत संदेह है तो तुम जाकर परीक्षा क्यों नहीं लेती? शंकर भगवान ने बोला, जब तक तुम्हारे, तुम मेरे पास लौट आओगी, जब तक तुम मेरे पास लौट आओगी, तब तक मैं इसी बड़ी की छाह में बैठा हूँ। कह रहे आप जाओ, परीक्षा लेके आ जाओ, आपको डाउट है तो। जैसे मैं जाई मोह भ्रम भारी, करहूँ सो जतनु विवेक विचारी। चली सती शिव आय सुपाई, करहि मैं विचार करऊँ का भाई। जिस प्रकार तुम्हारा यह अज्ञान चनित भारी भ्रम दूर हो, भली बात विवेक के द्वारा सोच समझकर तुम वही करना। शिव जी आज्ञा पर अगर सती चली और मन में सोचने लगी कि भाई क्या करूँ, कैसे परीक्षा लूँ। <laughs> हरे कृष्णा। इहाँ शंभु अस मन अनुमाना, दक्ष सुता कहूँ नहीं कल्याणा। मोरहु कहे मना संशय जाहिम, विधि विपरीत भलाई नाहिम। इधर शिव जी ने मन में ऐसा अनुमान किया कि दक्ष कन्या सती का कल्याण नहीं है। जब मेरे समझाने से भी संदेह दूर नहीं होता तब मालूम होता है विधाता ही उल्टे हैं, अब सती का कुशल नहीं है। होई सोई जो राम रुचि राखा, को करि तरक बढ़ावै शाखा। आस कहीं लगे जपन हरि नामा, गई सती जहाँ प्रभु सुख धामा। ये बहुत सुंदर लाइन है, बहुत, इसको एक बार और पढ़ते हैं। हो ही मैं सोई जो राम रुचि राखा, को करि तरक बढ़ावय शाखा। अस कहीं लगे जपन हरि नामा, गई सती जहाँ प्रभु सुख धामा। जो कुछ राम ने रच रखा है वही होगा। तर्क करके कौन, मतलब कौन शाखा भी बढ़ावे, मतलब विस्तार करे। मन में ऐसा कहकर शिव जी भगवान श्री हरि का नाम जपने लगे और सती जी वहाँ गईं जहाँ सुख के धाम प्रभु श्री रामचंद्र जी थे। एक दोहा और पढ़ते हैं, उसके बाद हम बंद करते हैं, काफ़ी लंबा हो रहा है। <clears throat> पुनि पुन हृदय विचार कर धरी सीता कर रूप, आगे में होई चली पंथ तेहिम जहि मावत नर भूप। बताओ, सीता जी का हरण हो चुका था, रावण लेके चला गया था और अब सीता जी का रूप सती माता ने धर लिया कि चलो परीक्षा लेते हैं। शंकर भगवान ने समझाया लेकिन वो नहीं मानी। सती बार बार मन में विचार कर सीता जी का रूप धारण करके उस मार्ग की ओर आगे होकर चली, जिसे सती जी के विचार अनुसार मनुष्यों के राजा रामचंद्र जी आ रहे थे, उसी रास्ते की तरफ चली। लक्ष्मण देख उमाकृत भेसा, चकित भय भ्रम हृदय विशेषा, कही न सकत कछुअत गंभीरा, प्रभु प्रभाव जानत मति धीरा। बताइए, राम की तो छोड़ दिए, लक्ष्मण जी चकित हो गए देख के। राम की परीक्षा लेने गए थी सती जी। सती जी के बनावटी वेश को देख कर लक्ष्मण जी चकित हो गए और उनके हृदय में बड़ा भ्रम हो गया। वे बहुत गंभीर हो गए, कुछ कह ही नहीं सके। धीर बुद्धि लक्ष्मण प्रभु श्री रघुनाथ जी के प्रभाव को जानते थे। सती कपटु जान्यव सुर स्वामी, सब दर्शी सब अंतर जामी, सुमिरत जाय मिटही अज्ञाना, सोई सर्वज्ञ राम भगवाना। सब कुछ देखने वाले और सबके हृदय की जानने वाले देवताओं के स्वामी श्री रामचंद्र जी की सती के कपट को जान गए। जिनके स्मरण मात्र से अज्ञान का नाश हो जाता है, वही सर्वज्ञ भगवान श्री रामचंद्र जी हैं। <laughs> भगवान रामचंद्र जी भी जान गए। सती की न चाहता हूँ दुराऊ, देखव नार स्वभाव प्रभाव, निज माया बल हृदय बखानी, बोले बिहस राम वृद्ध बानी। स्त्री स्वभाव का असर तो देखो कि वहाँ उन सर्वज्ञ भगवान के सामने भी सती जी छिपाव करना चाहती थी। अपनी माया के बल को हृदय में बखान कर श्री रामचंद्र जी हंसकर कोमल वाणी से बोले, जोर पान प्रभु कीन्ह प्रणामु, पिता समेत लीन्ह निज नामु, कहव बहोर कहाँ वृष केतु, विपन अकेल फिरहु के ही हेतु। बताओ, सीता जी का रूप लेके चल रही थी, प्रभु जी के सामने पहुंची, भगवान जी के सामने, तो वही बोल रहे हैं, जोर पान प्रभु कीन्ह प्रणामु, पिता समेत लीन निज नामु, कहव बहोर कहाँ वृष केतु, विपिन अकेल फिरहु के ही हेतु। पहले प्रभु ने हाथ जोड़कर सती को प्रणाम किया और पिता सहित अपना नाम बताया। फिर कहा कि वेश केतु, वृष केतु शिव जी कहाँ हैं? आप यहाँ वन में अकेली किस लिए फिर रही हैं? <laughs> हरे कृष्णा। तो हम अब आज का बंद करते हैं, काफ़ी टाइम हो गया। <clears throat> हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। सियावर रामचंद्र की जय, सीता राम लक्ष्मण भक्त हनुमान जी की जय। होपफुली आपको बहुत आनंद आया होगा, ऐसे आप सुनते रहिए। <laughs> ठीक है, हरे कृष्णा।